अब दोस्तों कि मैं आप सब का भी कर आई जानते हैं हेल्जटेक चैनल में आप सब का बहुत बढ़ स्वागत है आज हम अनलोम विलोम के बारे में जाने की concept क्या है अनलोम विलोम एक बहुत ही अच्छा प्रानायम है जीसों करने से दोनों केटे हैं अच्छी फीज़ा से अच्छी हों अच्छी हों हलती है sinus के problem में भी बहुत काम आता है जिनको नाग बंद रहती है उनकी नाग सही हो जाती है और जो अनलोम विलम रोज करते हैं उनको कभी consternation का problem नहीं होता अईरवेद मत के अनुसार वादपित कफ अगर imbalance हो जाए तो सरा शरीप, सरा सिस्टम इस्टम हो जाता है अनलोम विलम करने से वादपित कफ ये भी नूटरल रहते हैं अनलोम विलम से बाड़ी में पेन, सुजन, गठिया जैसे रोग वो भी ठीक होने लग जाते हैं और सरदी, जुखाम फीबर ऐसे कहीं रोगों में इसे करने से बहुत फैदा होता है और बाड़ी को डिटॉक्स भी करता है तो आई जानते हैं इसो कैसे करना है और किति देर करना है आप इसे करने के लिए कोई भी पोजिशन में बैठ सकते हैं जैसे आप प्रजासन पर बैठ सकते हैं पदमासन में बैठ सकते हैं या फिर कोई भी सिंपल जिसमें भी आप कमपडबल हो वासन में बैठ सकते हैं या फिर आप जमिन पर नहीं बैठ सकते हैं तो चेर पर भी बैठ के कर सकते हैं इसको मिनिमम शुरू-शुरू में दो मिनिट जरूर करें फिर बढ़ाते बढ़ाते इसको आप 10-15 मिट भी कर सकते हैं शुरू-शुरू में शहद आपको कभी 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 ऐसा लगे चक्कर आ जाए ऐसा कुछ हो सकता है लेकिन घबराये नहीं कोड़ी जो डिटॉक्स होती है तो कुछ ऐसा होने लग जाता है तो आए जानते हैं सु करने का तरीका सबसे पहले लेफ्ट हैंड में आप ध्यानमुद्रा बनाएं और राइट नोस को राइट हैंड के थम से बन करें और लेफ्ट नॉस्ट्रल से सांस लें फिर रिंग फिंगर से लेफ्ट नॉस्ट्रल को बन करें और राइट से सांस छ लेफ्ट नॉस्रील से सांस छोड़ें, राइट नॉस्रील को बन रखते हुए, लेफ्ट नॉस्रील से सांस लें, फिर लेफ्ट नॉस्रील को बन करते हुए, बन करते हुए, राइट नॉस्रील से सांस छोड़ें, फिर लेफ्ट को बन रखते हुए, राइट से सांस लें, left nostril को बंद करते हुए right nostril से सांस फोड़िए left को बंद करते हुए ,right से सांस लें ऐसे ही इस प्रक्या को दो मिनिट तक करते नहीं , minimum 2 minutes इसको बढ़ा करके आप 10 minutes तक भी कर सकते हैं कि पाजिन शक्ति बहुत अच्छी हो जाएगी माइंड बहुत अच्छा हो जाएगा पॉजिटिव थॉट्स रहेंगे मन में इसको रोज करें जन्यवाद जयेंगे